हेलो फ्रेंट्स, आपने अकसर देखा होगा कि कई बार बॉड़ी को स्लिम रखने के चकर में हम सही तरीके से वर्काउट ही नहीं कर पाते हैं लेकिन लोर गच्छ इलक बिलकुल म स्लिम नहीं हो पाता है। यजसे हमारे थाइस भी काफी ज्यादा मोटी भी हुट जानते हैं कुछ ऐसे आसान से तरीके में आपके थाइस के स्लिम हाफ कर FEMA sia दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके थाइस पर बहुत ज्यादा fat ना हो तो आपको कुछ चीजों को करने की जरुरत है सबसे पहले आपको ये जानने की जरुरत है कि हमारी थाइस पर fat जमता कैसे है दोस्तों अगर आप सही तरीकी की डाइट कंस्यूम नहीं करते हैं तो सेलुलाइट हमारी बॉड़ी के अंदर जमना शुरू हो जाता है और वही सेलुलाइट हमारी बॉड़ी को बाहरी तौर पर फुला देता है जिसकी वज़े से हमारा टमी, हमारे हिप्स, हमारी थाइस काफी ज्यादा मोटी दिखाए देती है इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपका सेलुलाइट कम हो तो आपको व्यायाम करने की, पुशप्स करने की, एक्सराइस करने की, एरुबिक्स करने की या फिर सही तरीके से दौर लगाने की प्राक्टिस सुरू कर देनी चाहिए अगर आप सिंपली सिर्फ सुभा आदे गंटे के लिए दौर लगाते हैं तो उसकी वज़े से भी ये आपके पूरे वर्काउट को कम्प्लीट कर देता है आपकी पूरी लोर बॉड़ी पर सही तरीके से काम करता है लोर बॉड़ी को अच्छे तरीके से मिंटेन करने में आपकी मदद करता है अगर आप सही तरीके की डाइट के साथ व्यायाम करना शुरू करते हैं तो ये आपकी बॉडी को मिंटेन करने में आपकी काफी मदद कर सकता है सो दोस्तों ये सारी चीज़े जरूर ट्राय करिए ताकि आप भी अपनी थाइस के फैट को आसानी से घटा पाएं मेरी ब्यूटी और हलसे रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइब शेयर और सब्सक्राइब कीजिए